गुड इवनिंग टेस्ट इन्वेस्टर, आप सभी का स्वागत है vivek Mishra trading में। टेस्ट इन्वेस्टर, हम लोग जिस Company को इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं टेक्स रेल है, और इसकी अभी कंडीशन जब हम लोगों ने लास्ट टाइम डिस्कस किया था तो मैंने आपको रिकमेंड किया था बाई करने के लिए थर्टी फोर रुपीज़ के अराउंड, और अभी share forty two rupees seventy five पैसे के अराउंड trade कर रहा है। तो कैसा अभी नेक्स्ट अपडेट निकल के आता है, कैसी कंडीशन चल रही है, क्योंकि अच्छा खासा इसने रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक किया है, तो समझेंगे इस वीडियो में। इसके फाइनेंसेस का भी क्विक अपडेट लेंगे और चार्ट पे भी बात करेंगे। मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें, जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। दोस्तों और भी दो कंपनियों पे हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे, जैसे कि ADANIPOWER हो गया और GMDC लिमिटेड हो गया। दोनों के बस चार्ट को डिस्कस करना है तो उसको भी मैं इस वीडियो में ऐड करने वाला हूँ। दोस्तों आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पे हम लोगों के दो चैनल हैं, एक sharemarket से रिलेटेड, एक क्रिप्टो करेंसी से रिलेटेड। दोनों का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दोस्तों आप जो आई बटन पे यहाँ पे जो वीडियोस होती हैं उनको भी ज़रूर चेकआउट करिए। काफ़ी सारी वहाँ पे भी डिविडेंड रिलेटेड जो कंपनियाँ हैं या जो अभी लेटेस्ट मैंने वीडियोस पोस्ट किया है उसका मैं वहाँ पे भी पोस्ट करता रहता हूँ। आप वीआईपी मेंबरशिप भी ले सकते हैं हमारा ज्वाइन करके मेंबरशिप का, और कम्युनिटी पोस्ट में अपने डाउट्स और क्वेश्चन जो sharemarket से रिलेटेड हैं वो पूछ सकते हैं। सेम चीज़ आप टेलीग्राम पे भी कर सकते हैं, वहाँ पे भी आप ज्वाइन करके 150 में आप थर्टी डेज़ के लिए अपना जो क्वेश्चन है sharemarket से रिलेटेड, जैसे कि किस Company में आपको इन्वेस्टमेंट करना सही रहेगा या जो आपका पोर्टफोलियो है आप उसको दुरुस्त कर सकते हैं, इससे रिलेटेड आप चीज़ें वहाँ पे पूछ सकते हैं। चलिए फटाफट समझते हैं पहले टेक्स रेल को। तो forty two rupees seventy five पैसे के अराउंड अभी दोस्तों आ गई है। Truck construction farming machinery provide करती है, प्रोड्यूसर मैन्युफैक्चरिंग का काम है पूरा, तो रेल रिलेटेड और इंजीनियरिंग कंस्ट्रक्शन रिलेटेड काम है पूरा। मई सेवनटीन तक के इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने की डेट अभी बताई जा रही है, अभी देखते हैं कब तक आती है। अर्निंग पर शेयर Company की 1.3 है, ठीक ठाक मार्केट कैपिटल है। जब डिविडेंड देती है Company तो थोड़ा बहुत प्रोवाइड करती है, तो वो अभी जो डिविडेंड एट परसेंट चल रहा है वो 0.26% का है। प्राइस अर्निंग रेशियो इसका 30.3 का है, तो ठीक कंडीशन में है, कोई ऐसी दिक्कत की बात नहीं है। अब दोस्तों इसमें देखिए अभी जब डिप आई थी तो मैंने आपको बताया था खरीदने के लिए थर्टी फोर रुपीज़ के अराउंड, और उसके बाद से अभी देखिए अगर दोस्तों अभी जो इसका लेवल है, अब देखिए डायरेक्ट ये लेवल रहेगा जो कि फोर्टी एट रुपीज़ के अराउंड तक का है, उस वहाँ तक अभी इसकी जो ये अगर ये कंटिन्यू रैली करता है, अगर इस पॉइंट को ब्रेक कर देता है तो और बड़े टारगेट इसमें मिलेंगे। उसी को लेके हम लोग इसमें डिस्कस करने वाले हैं। बाकी आपको बताऊं दोस्तों तो ये भी जैसे आर वी एन एल है ट्वेंटी फोर रुपीज़ से थर्टी फोर रुपीज़ तक की मूवमेंट देता है, फिर उसके बाद थोड़ा डाउन आ जाता है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा डिविडेंड पे करती है Company.
इस वजह से। पर इसकी अलग चीज़ है, ये आप ट्रेडिंग पर्पज़ से बहुत शानदार इसको यूज़ कर सकते हैं। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि आप इसमें देखेंगे नॉर्मली एक डिप से एक हाई का लेवल आपको इसमें लगातार मिलता रहता है। Company में डिप आता है, फिर हाई एक लेवल टच करता है, फिर डिप आता है, फिर एक हाई लेवल जाता है, फिर डिप आता है। तो इस तरीके की कंडीशन में आप ट्रेडिंग पर्पज से इन कंपनियों को काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट के लिए यूज़ कर सकते हैं। अभी जैसे कि दोस्तों आपको मैं इसकी थोड़ा सा अपडेट करता हूँ फाइनेंशियली पे, तो मार्केट कैपिटल 1374 करोड़ की एक अच्छे नंबर पे आ जाती है। Company की बुक वैल्यू थर्टी फाइव रुपीज़ नाइन्टी पैसे है, तो आपको ज़्यादा शेयर दूर नहीं दिखता है, पास में ही है अपनी बुक वैल्यू को, तो आप एक अच्छी जगह पे अभी भी खरीद सकते हैं। और इसको दोस्तों आपको मैं कहूँगा कि थोड़ा लॉन्ग व्यू रख के चलेंगे, जिनको बहुत बड़े टारगेट की उम्मीद है, क्योंकि इस Company में लॉन्ग व्यू पे काफ़ी बड़ा दिखता है कि काफ़ी ऊपर तक जा सकती है। फिलहाल जो ट्रेडिंग पर्पज़ से इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उनके लिए भी मैं कहूँगा थ्री से इसमें फाइव मंथ तक का टाइम पीरियड देख के इसमें आप बिलो लेवल पे बाय करके होल्ड करने के लिए जा सकते हैं। इस हिसाब से काफ़ी अच्छा रहता है ये शेयर। प्रमोटर्स होल्डिंग की बात करें दोस्तों तो 58.3 परसेंट की रही है। ट्वेल्व मंथ में देखा जाए तो प्रॉफिट ग्रोथ तो नेगेटिव में रहा है Company का, पर Company ने सेल अपना जो है वो दुरुस्त किया है। दिसंबर के जो रिजल्ट आए थे दोस्तों वो भी वीक थे, तो उसकी वजह से भी हम लोगों को काफ़ी ज़्यादा इसमें डिप देखने को मिली थी। होपफुली इस बार कंडीशंस जो है वो अच्छे रहेंगे, रिजल्ट अच्छे रहेंगे, क्योंकि यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं रही है फिलहाल। यहाँ पे Company की फेस वैल्यू जो है वो वन है, रिटर्न ऑन इक्विटी 1.1 परसेंट का रहा है, तो काफ़ी बेसिक सा रहा है, कुछ इतना खास नहीं रहा है। तो आप इसको देखिए तो लॉन्ग व्यू के हिसाब से जो लोग इन्वेस्टमेंट की सोच रहे हैं उनको बहुत ज़्यादा लॉन्ग व्यू के ही देख के रिटर्न मिल सकता है, क्योंकि आप देखिए दोस्तों इसमें आपको वन पीरियड तक, वन ईयर तक का जो टाइम है उस तरीके से होल्ड करने के पे ही काफ़ी मतलब डबल जितना रिटर्न मिलेगा, मतलब हंड्रेड परसेंट जितना रिटर्न मिलेगा, तो इस हिसाब से भी आप इसमें जा सकते हैं। तो फिलहाल अभी जो इसकी कंडीशन की बात करें दोस्तों तो अच्छी है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अभी Company ने आप देखेंगे कि पहले जब 2019 तक था तो कुछ इतना बड़ा टैक्स का परसेंटेज नहीं था। इस बार आपको दिखेगा दिसंबर का नंबर इसलिए ख़राब हम लोगों को दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे Company ने बहुत ज़्यादा टैक्स पे किया था। मैंने जब आपको इसके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट एक्सप्लेन किए थे तो मैंने ये बात आपको बताया था कि इसके नॉर्मली जो टैक्स होता है वो 38 परसेंट, फोर्टी परसेंट या 30 से बिलो रहता है, जिसकी वजह से नेट प्रॉफिट में Company के नंबर अच्छे दिखते हैं। पर इस बार Company ने टैक्स ज़्यादा पे किया तो इस वजह से हम लोगों को यहाँ पे नंबर में थोड़ा वीकनेस दिखाई देता है। पर ऊपर पे आप देखेंगे तो Company ने 35.88 करोड़ का प्रॉफिट किया था, जो कि एक अच्छा रिजल्ट कहलाता है। अब इसके चार्ट पे बात करते हैं और फिर उसके बाद मैं ADANIPOWER और आपको आगे की कंपनियों के बारे में अपडेट करता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैंने ऑलरेडी आपको इसमें टारगेट मेंशन कर रखे हैं जब मैंने आपको लास्ट टाइम अपडेट किया था टेक्स रेल को। जैसे कि मैं अभी आपको यहाँ पे सर्च करके बताऊँ तो आपको दिख जाएगा।
ये देखिए दोस्तों थर्टी थ्री रुपीज़ फिफ्टी पैसे के अराउंड मैंने आपको नाइन मंथ पहले रिकमेंड किया था Company को। उसके बाद हम लोगों को इसमें दिखा था फोर्टी एट रुपीज़ तक Company गई थी, फिर उसके बाद डिप आई थी। तो दोस्तों ये जो थर्टी थ्री रुपीज़ के अराउंड वाली रेंज है ये सही रेंज है, मतलब थर्टी थ्री रुपीज़ से लेके आप ट्वेंटी नाइन रुपीज़ के अराउंड बाई करिए और फिर उसके बाद टारगेट लेके चलिए, तो वहाँ पे हमको अच्छा रिटर्न मिलता है। जैसे कि आपने इसमें देखा होगा कि thirty nine rupee thirty three rupees के अराउंड जब मैंने रिकमेंड किया था, उसके बाद शेयर यहाँ पे फोर्टी नाइन रुपीज़ सिक्सटी पैसे तक गया था। फिर इसमें डिप आई है ट्वेंटी नाइन रुपीज़ तक, फिर आप देखेंगे वापस से इसमें मूवमेंट बनने लग गई है। और आज इन्वेस्टमेंट भी जो है इसमें दोस्तों आपको दिखेगा अच्छी आई थी, इसकी वजह से शेयर और ग्रोथ हुआ है। अब इसमें बात कर ले नॉर्मली जनरली जो बाई की पोजीशन दिखती है कहाँ पे खरीदना चाहिए, तो चार्ट के हिसाब से दोस्तों आप इसको खरीदने के लिए थर्टी सेवन रुपीज़ एट्टी पैसे के अराउंड जा सकते हैं। शेयर को जो सपोर्ट दिख रहा है वो ट्वेंटी नाइन रुपीज़ ट्वेंटी फाइव पैसे के अराउंड है। टारगेट हम लोग सेम फॉलो करके चलने वाले हैं फोर्टी नाइन रुपीज़ सेवेंटी पैसे का, और उसके बाद जो टारगेट है वो फिफ्टी सिक्स रुपीज़ फोर्टी पैसे का। तो हमारा तो लास्ट टाइम का जब हुआ था तो टारगेट हिट हो गया था, फिलहाल वापस से हम लोग इसको लेके चल सकते हैं। अब बात कर लेते हैं अडानी की और GMDC की। तो सबसे पहले अडानी का दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैंने आपको अभी एक दो हफ्ते पहले ही इस शेयर के बारे में अपडेट किया था, एक सौ इक्कीस रुपये के अराउंड बाई करने के लिए कॉल दिया था। और उसके बाद देखिए दोस्तों मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर ये शेयर one thirty four rupees fifty पैसे को ब्रेक करता है तो हमको काफ़ी बड़ी जंप मिलेगी। और देखिए जैसे ही आज इसने ब्रेक किया है काफ़ी अच्छा बार ऊपर गया है और हम लोगों का जो one forty six rupees seventy five पैसे का पहला टारगेट है उसके काफ़ी क्लोज आ गया है। तो अभी तो उसके बिलो ही है, मतलब दोस्तों अब इसने आर वन ब्रेक कर दिया है तो मंडे को अगर मूवमेंट अच्छी रहती है तो ये one forty six rupees seventy five पैसे से ऊपर जाएगा और अगला जो टारगेट उसके बाद का जो है वन फिफ्टी सेवन का, वहाँ तक जाने की पूरी उम्मीद इसमें बनती हुई नज़र आती है। और GMDC में बात करें दोस्तों तो इसमें देखिए मैंने आप लोगों को जैसे कि अभी थोड़े दिन पहले ही अपडेट किया था GMDC को, तो हम लोगों ने काफ़ी जल्दी ही अपडेट किया था आपको। ये देखिए वन सेवेंटी सेवन रुपीज़ के अराउंड मैंने अभी आपको कल ही अपडेट किया था और इसमें कहा था बन के चलिए, और आज देखिए शेयर 189 तक जा चुका है। तो कल भी इसमें हम लोगों का जो एक सौ बहत्तर का टारगेट था वो हिट हो गया था और फिर उसके बाद मैंने आपको one ninety three rupees fifty पैसे का टारगेट दिया था, तो उसकी तरफ अब शेयर बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, जो कि मंडे को वो भी हिट होता हुआ दिखाई देगा। अगर प्रॉफिट बुकिंग आती है तब भी 193 का जो है वो हिट हो जाने वाला है। तो इस हिसाब से इन तीनों कंपनियों का अपडेट हो जाएगा दोस्तों। अभी भी आपको इसमें होल्ड करके चलना है मंडे के लिए भी। Thanks for watching this video, मिलते हैं आपको नेक्स्ट एक साथ नेक्स्ट वीडियो में।